Libre Office Base पर इस Spoken Tutorial में आपका स्वागत है। इस Tutorial में हम सीखेंगे कि कैसे एक Form में Data प्रविष्ट करें और नवीनी करन यानि Data अपडेट करें। पिछले Tutorial में हमने सीखा था कि कैसे एक Form में Form Controls जोड़ें। इस Tutorial में चलिए सीखते हैं कि कैसे एक Form का इस्तिमाल करते हुए Data प्रविष्ट करें और Data अपडेट करें। यहां करने से पहले अपने Form Design में केवल तीन और बदलाव करते हैं। सबसे पहले Libre Office Base प्रोग्राम खोलते हैं यलि वहां पहले से नहीं खुला है। और अपना Library Database खोलते हैं। File menu के अंदर Open पर क्लिक करके अब हम Library Database में हैं। और हम Books Issued to Members Form को खोलेंगे। ज़र करने के लिए Buy Panel पर Forms आइकन पर क्लिक करते हैं और फिर Dye Panel पर Books Issued to Members Form पर Dye क्लिक करें। और फिर Edit पर क्लिक करें। हम अब Form Design विंडो में हैं। यहां पहले Form का आकार बदलें जिससे कि यह संक्षित और कम प्रभावशाली दिखें। यह करने के लिए हम अपने Form विंडो की उंचाई और लंबाई घटा देंगे। हम यह Form विंडो के उपर और बगल में क्लिक, ड्रैग और ड्रॉप करके करेंगे। अगला अपने Form के शीर्षक का फॉंट बदलते हैं। सबसे उपर Formatting Toolbar में से फॉंट को Arial Black और आकार 12 में बदलते हैं। अंतता Form Controls के Tab क्रम को देखते हैं। यह हमें Form Controls में एक विशिष्ट क्रम में जाने के लिए कीबोर्ड टैब बटन का इस्तिमाल करने में मदद करता है। उधान सरूब कहिए उपर से नीचे यह Tab क्रम कहलाता है। अब Base Form में Form Controls के Tab क्रम को स्वता ही उपर से नीचे निर्धारित करता है। किन्तु चुकि हमने कुछ Text Boxes को हटा दिया है और दो नए List Boxes और चार बटन्स जोड़े हैं, हमने संभवता Tab क्रम मिला दिया होगा। अता हम इसे अभी निर्धाइद करेंगे। Form Design Toolbar में साधहारणता विंडो के नीचे मिलता है। हम आइकन्स को शुरू से अन तक देखेंगे और Tool Tip के साथ आइकन खोजेंगे जो कहेगा Activation Order। चलिए इस आइकन पर क्लिक करते हैं। अब हम Tab Order शीर्षक के साथ एक छोटी पॉप अप विंडो देखते हैं। इन Form Controls को क्रम में लगाने के लिए या तो हम वस्तू को क्लिक, ट्रैग और ड्रॉप कर सकते हैं। या हम Move Up या Move Down बटनों का प्रयोग कर सकते हैं। अता चलिए Tab क्रम को जैसा चित्र में दर्शाय गया है वैसा निधावित करते हैं। हमने कर लिया। अता चलिए इन बदलावों को सेव करने के लिए OK बटन पर क्लिक करते हैं। ठीक है अब Ctrl-S दबाकर अपना फॉर्म सेव करते हैं। और फिर हम फॉर्म विंडो बंद कर देंगे। और अंताता हमने अपना फॉर्म डिजाइन समाप्त कर लिया। अब अपना फॉर्म जांचते हैं। मुख्य बेस विंडो में चलिए Books Issued to Members फॉर्म को इस पर डबल क्लिक करके खोलें। अब फॉर्म डेटा प्रविष्ट रूप में खुला है। शीट सेक पर ध्यान दीजिए जो कह रहा है फॉर्म टू ट्रैक बुक्स इशूट टू मेंबर्स और यहां हम बुक आईडी और मेंबर आईडी खिर्थान पर बुक टाइटल्स और मेंबर नेम्स देख रहे हैं। इसके साथ ही यह बुक्स इशूट टेबल का पहला रिकॉर्ड है। हम देख रहे हैं बुक टाइटल के सामने एन आउटो बायोग्राफी चिनांकित है और मेंबर नेम के सामने नीशा शर्मा चिनांकित है। और हम बाकी फ्यूल्ड भी देख रहे हैं। अब हम नीचे फॉर्म नविगेशन टूर बार आइकन्स का इस्तिमाल करके सारे रिकॉर्ड में जा सकते हैं। चलिए अब दूसरे रिकॉर्ड पर जाते हैं। यहां हम देख सकते हैं कि सरफ से जैकोब रॉबिन ने मैकबेथ पुस्तक ली है और मानते हैं कि वह अब पुस्तक वापस कर रहा है। अतार इस जानकारी को इस रिकॉर्ड में अपडेट करते हैं। इसके लिए हम एक्चॉल रिटर्ण डेट में टाइप करेंगे उधान पर रूप साथ साथ क्यारा। और चेकडिन फील्ड को चेक करिए यानि चुनिए। इस जानकारी को सेव करने के लिए हम सेव रिकॉर्ड बटन दबाएंगे जो हमने यहां रखा है। ध्यान दीजे कि बटन धुनले हो गए हैं मतलब है कि यह अब इस्तेमाल करने के लिए अक्षम है। किन्तु यदि हम इस रिकॉर्ड को फिर से बदलें तो बटन पुना सक्षम हो जाएंगे। ठीक है अब चलिए अंडू चेंजिस बटन को जाचें। इसके लिए चलिए बुक टाइटल कॉनकिस्ट और सेल्फ पर क्लिक करके रिकॉर्ड को बदलते हैं। और फिर एक्चल रिटर्ण डेट फील्ड में पांच, साथ, ग्यारह टाइप करते हैं। ध्यान दीजे कि दोनों सेव रेकॉर्ड बटन और अंडू चेंजिस बटन इस्तिमाल के लिए सक्षम हैं। अब चलिए अंडू चेंजिस बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। बदलाव जो हमने पहले किये थे वह रद्ध हो गए हैं। ध्यान दीजे, Conquest of Self के स्थान पर Macbeth चिन्दांकित है और Actual Return Date 7-7-11 है। ठीक है, अब डिलीट रेकॉर्ड बटन पर क्लिक करते हैं। मतलब हम इस दूसरे रेकॉर्ड को डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं। बेस डिलीट के लिए सहतर्क है, अतह यह हमें सावधान करके एक पुष्टी करन के लिए पूछता है। अभी के लिए चलिए आगे चलते हैं और Yes बटन पर क्लिक करते हैं। हम देख सकते हैं कि रेकॉर्ड वाकई में डिलीट हुआ है। स्क्रीन से जा चुका है और इसके स्थान पर हम अगला रेकॉर्ड देख रहे हैं। अंततह फॉर्म पर अंतिम बटन जो है न्यू रेकॉर्ड पर क्लिक करके एक नया रेकॉर्ड जोडते हैं। चलिए कुछ values टाइप करते हैं। चुकि issue ID स्वतह बनने वाला फिल्ड है हम इसे छोड़ देंगे। और यहां चलिए जैसा चित्र में दर्शाय गया है वैसा डेटा जोडते हैं। प्रविष्टियों को सेव करने के लिए सेव रेकॉर्ड बटन पर क्लिक करें। यहां एक नियत कार्य है सरस्यों की जानकारी दिखाने के लिए एक फॉर्म बनाएं। फॉर्म को दिखने में संक्षिप्त बनाएं। फॉर्ट बोल्ड करिए। सेव और न्यू रेकॉर्ड बटन जोड़िए। इसी के साथ हम लिबर ओफिस बेस पर फॉर्म डेटा के इस टुटोरियल की समाप्ति की वर आ गए हैं। संक्षिप में हमने सीखा कि कैसे एक फॉर्म में डेटा प्रविष्ट और अपडेट करें। स्पोकेन टुटोरियल प्रोजेक्ट टॉक्ट टू अटीजर प्रोजेक्ट का हिस्सा है। यह भारत सरकार के MHRD के ICT के महाध्यम से राष्ट्य साक्षरतर मिशन द्वारा समर्थे थे। यह प्रोजेक्ट स्पोकेन-tutorial.org द्वारा धन्चानित है। इस पर अधिक जानकारी निम्न लिंक पर उपलब्ध है। IIT Bombay की ओसे मैं रवी कुमार अब आपसे विदा लेता हूँ। हमसे जोड़ने के लिए धन्यवाद।